हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का B.Ed कोर्स के mission one way चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग assessment for learning पेपर में टॉपिक है जिसका नाम है कसौटी संदर्भित परीक्षण तथा मानक संदर्भित परीक्षण में इनका अंतर को देखेंगे कि CRT और NRT में क्या अंतर है, इसको हम लोग समझते हैं। CRT और NRT पे जो है वीडियो पहले भी बना चुके हैं, उसका हम लोग अर्थ को बहुत अच्छे से समझे थे कि क्या होता है कसौटी संदर्भित परीक्षण और मानक संदर्भित परीक्षण क्या होता है, इसको हम लोग वीडियो में हम लोग बना चुके हैं, पहले भी इसका हम लोग टॉपिक को पढ़ चुके हैं। आज हम लोग इसका अंतर को देखेंगे। यदि एग्जाम में इसका अंतर पूछता है तो इसका अंतर को क्या लिखेंगे, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे कि कसौटी संदर्भित परीक्षण तथा मानक संदर्भित परीक्षण में क्या अंतर है या क्या तुलना की जाती है, इसको हम लोग समझते हैं। Compare the criterion reference test and non reference test यानी मेजरमेंट क्या होता है, इसको हम लोग समझते हैं। ठीक है, कसौटी संदर्भित परीक्षण तथा मानक संदर्भित परीक्षण की तुलना निम्नलिखित रूप से की जाती है, यानी इसका अंतर यानी तुलना को हम लोग अंतर भी कहते हैं। इस दोनों का जो है हम लोग अंतर को कैसे समझते हैं इसको देखते हैं। ठीक है, कसौटी संदर्भित परीक्षण और मानक संदर्भित परीक्षण है ना। कसौटी संदर्भित परीक्षण को हम लोग CRT कहते हैं यानी क्राइटेरियन रेफरेंस टेस्ट, और, और मानक संदर्भित परीक्षण को हम लोग NRT कहते हैं, Norm Reference Test. ठीक है, चलिए, कसौटी संदर्भित परीक्षण में हम अपने विशिष्ट उद्देश्यों की प्राप्ति में कहाँ तक सफलता प्राप्त हुई इसकी सूचना देते हैं। यानी कि कसौटी संदर्भित परीक्षण वैसे परीक्षण को कहते हैं जिसमें अपने किसी विशिष्ट उद्देश्य की प्राप्ति कहाँ तक हमें उस, उनकी सफलता मिली है उसकी हमको सूचना देती है। कौन? कसौटी संदर्भित परीक्षण। मानक संदर्भित परीक्षण में छात्र द्वारा अर्जित कुल ज्ञान का पता लगता है, यानी कि इस परीक्षण से हमें यह पता चलता है कि छात्र ने कुल कितना ज्ञान अर्जित किया, इसका हम लोग को पता चलता है। लेकिन ये जो है कसौटी संदर्भित परीक्षण क्या है, इस, ये जो किसी विशिष्ट विषय में कितना ज्ञान अर्जित करता है इसके बारे में पता करता है, जबकि मानक संदर्भित परीक्षण जो है संपूर्ण ज्ञान का पता करता है। ठीक है, दूसरा नंबर में है कसौटी संदर्भित परीक्षण में निरपेक्ष रूप से किसी छात्र ने कितना ज्ञान अर्जित किया यह ज्ञात किया जाता है। मतलब कसौटी संदर्भित परीक्षण में हम लोग क्या करते हैं, निरपेक्ष रूप से किसी छात्र के ज्ञान को अर्जित करते हैं, या देखिएगा निरपेक्ष रूप से अपने ज्ञान को अर्जित करते हैं। मानक संदर्भित परीक्षण मापन के किसी समूह के संदर्भ में छात्र विशेष के अन्य छात्रों की तुलना से अर्जित करते हैं। यानी इसमें क्या होता है कि कसौटी संदर्भित परीक्षण में क्या होता है, निरपेक्ष रूप से हम लोग ज्ञान, ज्ञान के जो है अर्जित करते हैं, जबकि मानक संदर्भित परीक्षण में किसी छात्र की तुलना किसी दूसरे छात्र से हम लोग उसका ज्ञान को तुलना करके उनका अर्जित करते हैं, यह ज्ञात किया जाता है। ठीक है, कसौटी संदर्भित मापन द्वारा शिक्षण विधियों के द्वारा छात्रों के अधिगम मात्रा को सुनिश्चित करने का प्रयास किया जाता है। यानी कसौटी संदर्भित परीक्षण में यह कहता है कि छात्रों के अधिगम, छात्रों ने कितना सीखा उसको सुनिश्चित करने का प्रयास करते हैं, जबकि मानक सम, मानक संदर्भित मापन में छात्रों की अधिगम सफलता का मूल्यांकन सापेक्षिक रूप से किया जाता है, लेकिन इसमें जो है अधिगम की सफलता का जो मूल्यांकन किया जाता है वो किस रूप से किया जाता है, सापेक्षिक रूप से किया जाता है, ठीक है। इसके बाद देखिए ये निरपेक्ष रूप से होता है, ये सापेक्षिक रूप से होता है। नेक्स्ट है, कसौटी संदर्भित परीक्षण के पद कुछ विशिष्ट उद्देश्यों की दृष्टि में रखते हुए उन्हें उद्देश्यों तक सीमित होती है। यानी कसौटी संदर्भित परीक्षण में कुछ पद को विशिष्ट उद्देश्यों में रख को रखते हुए उनके उद्देश्यों को सीमित रखते हैं। मानक संदर्भित परीक्षण में ये सामान्य रूप से विस्तृत क्षेत्र में विस्तृत करते हैं। ये सीमित सीमित क्षेत्र होता है इसका, और इसका जो है विस्तृत क्षेत्र होता है, ठीक है। नेक्स्ट है पांचवा नंबर में कि कसौटी संदर्भित परीक्षण अधिक उपयोगी माने जाते हैं। कसौटी संदर्भित परीक्षण जो है अधिक उपयोगी माने जाते हैं क्योंकि ये छात्र के संबंध में विशिष्ट जानकारी प्रदान करने में सक्षम समझे जाते हैं, क्योंकि ये जो है कसौटी संदर्भित परीक्षण जो है मानक संदर्भित परीक्षण से अधिक उपयोगी माना जाता है क्योंकि इसका संबंध जो है सीधे बच्चों के विशिष्ट जानकारी से प्रदान करने से होता है, ठीक है। मानक संदर्भ परीक्षण कम उपयोगी माने जाते हैं क्योंकि ये छात्र के संबंध में सामान्य जानकारी प्रदान करती है। ये छात्रों की सामान्य जानकारी प्राप्त करती है। इसकी तुलना किसी दूसरे छात्रों से करके हम लोग इसके ज्ञान का पता करते हैं। लेकिन कसौटी संदर्भ परीक्षण जो होती है वो क्या होता है, एक किसी बच्चे के विशिष्ट विषय में कितना ज्ञान प्राप्त किया उसकी जो है तो हम लोग क्या करते हैं, पता करते हैं। तो कसौटी संदर्भ परीक्षण जो है अच्छा माना जाता है मानक संदर्भ परीक्षण की तुलना में, ठीक है। और नेक्स्ट है, इसके मानकों का विकास करना संभव नहीं होता है। इनके मानकों का हम लोग विकास करना संभव नहीं है। इनके मानकीकृत करने के लिए विका-, मानकों का विकास करना आवश्यक होता है, ठीक है। तो ये हम लोग छः पॉइंट को देखे हैं, CRT और NRT में क्या अंतर है, कसौटी संदर्भित परीक्षण और मानक संदर्भित परीक्षण में क्या अंतर है, इस पे हम लोग आज बात किए, ठीक है दोस्तों। इसी से इसी चैनल मेरे चैनल पर बने रहे। फिर हम लोग नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।